ये है तुम्हारा napkin, इसे खुलते हैं, ये प्लास्टिक का बना हुआ है और इसकी वज़ा से हम इसे तुम्हारा seal भी नहीं कर सकते हैं, ये देख, ये एक ही दरफ से seal हो सकता है, और इसके दूनों साइज में जगा है, जिसकी वज़ा से इसमें air जाती है, और उसकी वज़ा से इसमें बैक्टीरिया और मॉइश्यर पहुंचता है उसकी वज़ा से फेक्शन हो जाता है और ये रिसाइकिबल मटीरियल से भी नहीं बना है अब दे आनियन सानेट्री नापकिन को इसकी पैकिंग बहुती इंप्रेसिव है और उसके साथ साथ ये चारो तरफ से सील्ड भ किया जा सकता है और तो और ये रिसाइकिबल मटीरियल से भना है जिसकी वज़ा से ये हमारे पर्यावरण के लिए पूरी तरह सुरक्षित है लेकिन दिव्या मैंने इन बातों पर तक भी ध्यानी नहीं दिया हां नी हां पीरिट्स के दिनों में किसी भी सानेट्री नापक किसी भी ब्रैंड से जादा बहतर कैसे है कर दो झाल मैंने आपके लेकिस हैं रहां इन प्राइब कर देमोरी तरह मां जादा प्राह्ण से वे जादा हैं प्राह्गा। अब मैं इस तेरे वाले नापकिन पे 50 ml ब्लू लीक्विड डालूगे ये देख ये लीक्विड बुरी तरह से पैट पर विखर चुका है और लीक्विड ये पैट अब्सोर्ब भी नहीं कर रहा है और ये देखो साइट से लीक होना भी शुरू हो गया है अब मैं आनियन साने फ्री नापकिन के उपर 50 ml ब्लू लीक्विड डालते हूँ ये देख आनियन साने फ्री नापके लिक्विड कितनी अच्छी तरह से अब्सोर्ब किया है और ये कहीं से भी लेक नहीं हो रहा है हाँ दिव्या ये तो वाकर बिल्कुल नहीं लीक कर रहा है हाँ अब हम इसके उपर एक पेपर नापकिन रखके देखते हैं ये देखो कि इस तरह से साने फ्री नापकिन से पूरा लीक्विड इस पेपर नापकिन के उपर आ रहा है और अब हम आनियन के उपर एक टिशू पेपर रखके देखते हैं ये देखो नहीं है, ये है आनियन सानिटरी नापकिन का जादू प्रेस करने के बाद भी टिशू पेपर सुखा है हाँ, ये तो पूरी तरह से सुखा है हाँ, अब मैं तुम्हें इसके लैज निकाल के दिखाती हूँ ये देखने हाँ, तेरे वाले नापकिन को प्रेक करना डिफिकल्ट है क्योंकि ये प्लास्टिक से बने है